Hello friends, Easiest Home Gardening में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, कई बार प्लांट के पत्ते जो है पीले पड़ने लगते हैं, जबकि हम वो सारी चीज़ें करते हैं जिसकी वजह से पत्ते पीले न पड़े, उसके बावजूद भी पत्ते पीले पड़ने लगते हैं। ऐसा क्यों होता है, आज हम ये जानने की कोशिश करेंगे। फ्रेंड्स, पत्तों का पीला होना एक बहुत ही आम समस्या है। इसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं, जैसे कि आप इसमें ओवर वाटरिंग कर रहे हो या फिर अंडर वाटरिंग या ओवर फर्टिलाइजेशन, या फिर इसे प्रॉपर लाइट नहीं दे रहे हो, या फिर हो सकता है कि प्लांट जो है डॉर्मेंसी में जा रहा हो। इस तरीके से देखें तो इसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं और इन सभी कारणों में से एक कारण ये भी हो सकता है कि प्लांट जो है रूट बाउंड हो गया हो। तो रूट बाउंड क्या होता है, पहले हम ये जानने की कोशिश करते हैं। फ्रेंड्स, रूट बाउंड उसे कहते हैं जब प्लांट के रूट जो है इतनी ज़्यादा डेंस हो जाएं कि इसे ग्रो होने के लिए जो जिस पॉट में लगा हुआ है वो पॉट जो है छोटा पड़ जाए। जैसे कि अभी आप देख रहे हैं कि ये आलमांडा का पौधा है और ये जो है पाँच से छः इंच के रेलिंग पॉट में लगा हुआ है और यहाँ आप देख सकते हैं कि इसके रूट जो है बाहर आ गए हैं, जो कि रूट बाउंड होने का सबसे बड़ा पहचान होता है। एक ये हो जाएगा कि सॉइल के टॉप लेयर पे आपको नज़र आने लगेगा और दूसरा ये है कि जो ड्रेनेज होल है उस ड्रेनेज होल के रास्ते जो है रूट बाहर आने लगेंगे। जैसे कि अभी आप ये देख रहे हैं, यहाँ रूट जो है बाहर आ गई है ड्रेनेज होल के रास्ते। तो ये दोनों दोनों जो सिम्टम है वो सबसे बड़ा कारण है कि प्लांट के रूट बाउंड होने का। आ, इन दोनों को देखकर आप निश्चित रूप से अनुमान लगा सकते हैं कि प्लांट रूट बाउंड हुआ है या नहीं। इसके अलावा कुछ अन्य सिम्टम भी हैं, जैसे कि प्लांट के पत्तियां जो है पीली पड़ने लगेंगी। जैसे कि अभी जो है मेरे प्लांट की जो पत्तियां हैं पीली पड़ रही हैं। खैर, पत्तियां बहुत सारे कारणों से पीली हो सकती हैं, लेकिन अभी जो ये पत्तियां पीली हुई हैं ये रूट बाउंड के कारण जो है हुई हैं। होता ये है कि जो रूट है इतनी ज़्यादा हो गई हैं सॉइल की अपेक्षा, जिसकी वजह से रूट जो है सॉइल से न्यूट्रिशन नहीं ले पाती हैं। न्यूट्रिशन की डेफिशिएंसी की वजह से ये प्लांट की जो पत्तियां हैं वो जो है पीली पड़ने लगती हैं। इसके अलावा आप देखेंगे कि जब प्लांट रूट बाउंड होगा तो हमें बार-बार जो है वाटरिंग करने की ज़रूरत पड़ेगी। जब भी आप वाटरिंग करेंगे तो पता चलेगा कि शाम तक जो है उसकी मिट्टी जो है सूख जाती है। तो एक ये भी सिम्टम है प्लांट के रूट बाउंड होने का। और इसके अलावा आप देखेंगे जब प्लांट रूट बाउंड होता है तो उस समय प्लांट स्ट्रेस महसूस करता है, जिसकी वजह से पेस्ट का अटैक भी जो है ज़्यादा देखने को मिलता है। और रूट बाउंड अगर बहुत ही लंबे समय तक रहा तो हो सकता है कि जिस पॉट में लगा है उस पॉट को तोड़ भी दे।
और एक और भी सिम्टम है, जैसे कि अगर रूट बाउंड हो गया है तो हो सकता है कि इसमें जो है रूट रॉट की समस्या जो है आ जाए। होता ये है कि जब हम, जब उसकी रूट जो है इतनी ज़्यादा डेंस हो जाती हैं कि जो ड्रेनेज होल है, ड्रेनेज होल को बंद करने लगती हैं। आप वाटरिंग करेंगे और पानी जो है ड्रेन आउट नहीं होगा इसके ड्रेनेज होल से, क्योंकि इसका ड्रेनेज होल तो इसकी रूट बंद कर लेती हैं, जिसकी वजह से नीचे जो है पानी इकट्ठा होते जाता है। नतीजा ये होता है कि पानी में फंगस पनपता है, जिसकी वजह से रूट में भी फंगस आ जाता है और फाइनली जो है आपका प्लांट जो है डेड हो जाता है। इसके साथ ही कुछ ऐसे प्लांट होते हैं जो कि रूट बाउंड होना जो है ज़्यादा पसंद करते हैं, जैसे कि spider lily, snake plant, aloe vera, jade plant. इस तरीके से बहुत सारे प्लांट हैं जो कि रूट बाउंड होना ज़्यादा पसंद करते हैं, क्योंकि जब तक ये रूट बाउंड नहीं होंगे तब तक ये स्ट्रेस भी महसूस नहीं करेंगे, और जब तक स्ट्रेस नहीं महसूस करेंगे तब तक उनमें पफ्स भी नज़र नहीं आएगा। जैसे कि अभी आप देख सकते हैं ये जो स्पाइडर लिली है, और यहाँ पे जो है ये देख सकते हैं कि सॉइल जो है यहाँ पे हमें जो है थोड़ा सा रूट जो है दिख रहा है, यहाँ दिख रहा है, ये देखिए ये रूट जो है बाहर आ गई है। इसका मतलब है कि ये जो है रूट बाउंड हो गया है। रूट बाउंड होने पर उसके बाद जो है ये स्ट्रेस महसूस करेंगी और उसके बाद ही जो है ये देखिए छोटे-छोटे पप्स जो है आपको इसमें नज़र आ रहे हैं। पप्स यानी बेबी प्लांट। इसके किनारे किनारे जो है बहुत सारे जो है बेबी प्लांट निकलने लगते हैं। बेबी प्लांट तभी निकलते हैं जब प्लांट रूट बाउंड होता है। रूट बाउंड तब होगा, रूट बाउंड होने पर ये स्ट्रेस महसूस करेंगे, जिसकी वजह से जो है पप्स जो है निकलने लगेगा। और मेरे पास एक एक्सोरा का प्लांट है, मिनी एक्सोरा, और देख सकते हैं ये जो है काफ़ी घने में है और घने की वजह से ये काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। इसे मैंने नर्सरी से लाने के बाद जो है जगह नहीं था, जिसकी वजह से जो विंटर के जो प्लांट थे, प्लांटर थे वो खाली हो गए थे, और फिर मैंने इसको टेम्परेरी जो है शिफ्ट कर दिया था इसमें। तो चलिए फ्रेंड्स, अब इसका हम चेक करते हैं कि ये रूट बाउंड हुआ है या नहीं। और अभी जी जो देख रहे हैं सॉइल के टॉप लेयर पे, यहाँ पे थोड़ा सा मुश्किल है दिखना, लेकिन हमें महसूस हो रहा है कि अभी जो है सॉइल में रूट नज़र नहीं आ रहा है, ना तो रूट महसूस हो रहा है। और इसके ड्रेनेज होल में देखें तो ड्रेनेज होल से भी कोई भी रूट बाहर नहीं आ रहा है। तो इसका मतलब ये है कि ये जो एक्सोरा का प्लांट है ये रूट बाउंड नहीं हो गया, नहीं हुआ है। वहीं जो आलमांडा का जो प्लांट है ये जो है रूट बाउंड हो गया है, क्योंकि इसमें सारे के सारे जो है लक्षण नजर आ रहे हैं। जैसे कि सॉइल के टॉप लेयर पे रूट बाहर आ गई हैं और जो है ड्रेनेज होल से भी रूट बाहर आ गई हैं और पत्ते पीले होने लग रहे हैं। तो ये सब सभी कारण हैं प्लांट के रूट बाउंड होने का। अब एक प्लांट और चेक कर लेते हैं। ये देखिए, ये ये श्रावणी का प्लांट है, सावनी का, और ये देख सकते हैं काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। इसमें जो है आ, हमेशा जो है फूल कुछ न कुछ जो है ज़रूर निकलते रहते हैं।
और ये देख सकते हैं सॉइल के टॉप लेयर पर चेक करते हैं, अभी बिल्कुल ठीक है, किसी भी तरीके का कोई भी रूट हमें नज़र नहीं आ रहा है। अब हम ड्रेनेज होल पे चेक करते हैं। ये देखिए ड्रेनेज होल भी बिल्कुल सही है, कोई भी रूट हमें नहीं दिख रही है। इसका मतलब ये है कि ये प्लांट भी बिल्कुल ठीक है। वैसे इसके स्टेम देखने पर ऐसा लग सकते हैं कि हो सकता है प्लांट रूट बाउंड हो गया हो, लेकिन आप ये दोनों चीज़ें जो है ज़रूर चेक कीजिएगा कि रूट बाहर आ गई हैं या नहीं, और दूसरा रूट ड्रेनेज होल से दिख रही हैं कि नहीं। यही दोनों जो है सबसे बड़ा सिम्टम होता है प्लांट के रूट बाउंड होने का। तो ओवरऑल आप देखेंगे कि ये जो स्पाइडर प्लांट है जो कि काफ़ी घना हो चुका है, ये जो है अभी रूट बाउंड अभी रहना पसंद ही करेगा। और ये जो एक्सोरा का प्लांट है ये अभी रूट बाउंड नहीं हुआ है, और ये जो सावनी का प्लांट है ये अभी रूट बाउंड, ये भी नहीं रूट बाउंड हुआ है, और वहीं जो है आलमांडा का प्लांट रूट बाउंड हो चुका है। इसके साथ ही हम एक और महत्वपूर्ण बात बताना चाह रहे हैं कि कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जिनकी रूट जो है काफ़ी मोटी होती है और उस मोटी रूट से बहुत सारे जो है पतले पतले रूट निकलते रहेंगे। तो ऐसे प्लांट जो है वो ज़्यादा लंबे समय तक अगर रूट बाउंड रह जाएं, उसके बाद आप रूट रिपोर्टिंग करेंगे तो उस स्थिति में वो प्लांट प्लांट जो है रिपोर्टिंग स्ट्रेस को जो है सहन नहीं कर पाएगा, जिसकी वजह से प्लांट जो है डेड हो जाएगा। तो ऐसे प्लांट जो है काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं और रिपोर्टिंग स्ट्रेस को नहीं झेल पाएंगे। तो फ्रेंड्स ये रहा प्लांट के रूट बाउंड होने का पहचान। अब यदि प्लांट रूट बाउंड हो चुका है तो फिर इसका ट्रीटमेंट कैसे करेंगे, ये जानने की कोशिश करते हैं। तो अगर प्लांट जो है रूट बाउंड हो गया है तो आप इसको इसे रिपोर्टिंग करने की ज़रूरत पड़ेगी। अगर रिपोर्टिंग अगर करते हैं तो आप दो तरीके से कर सकते हैं। एक तरीका ये है कि आप इस प्लांट को एक इंच बड़े पॉट में, एक से दो इंच बड़े पॉट में शिफ्ट कर सकते हैं, और दूसरा ये कि आप उस प्लांट को उसी पॉट में रहने दें। जो पहला तरीका है कि एक से दो इंच बड़े पॉट में शिफ्ट करेंगे, उसमें आपको जो है नया सॉइल जो है बनाना पड़ेगा और जो उसके रूट बॉल हैं उसको थोड़ा सा लूज़ करना पड़ेगा। लूज़ करने के बाद से आप जो नया सॉइल है उस नए सॉइल से चारों तरफ जो है फिल करेंगे और फिर प्लांट लगाते समय आप इस बात का ज़रूर ध्यान रखेंगे कि जो रूट है वो सीधी रहे, क्योंकि रूट अगर आप ऐसे ही लगा देंगे कि रूट जो है आपस में उलझ जाएंगी और जो कि प्लांट के लिए अच्छा नहीं रहेगा। रूट को सीधा करने के लिए सबसे बेस्ट तरीका है कि जब प्लांट लगाइए तो ऐसे जो है एक हाथ से उठा लीजिए प्लांट को और उसके बाद से सॉइल से चारों तरफ फिल कीजिए, तो ये सबसे बेस्ट पड़ता है प्लांट के रूट को सीधा करने के लिए।
और जब आप जो है प्लांट को लगा देंगे उसके बाद से आप जो है इसमें अच्छे से वाटरिंग करेंगे। वाटरिंग इतना करेंगे कि जो ड्रेनेज होल है उस रास्ते जो है पानी जो है निकल जाए। और उसके बाद से आप इसे सेड या फिर सेमी सेड एरिया में रखेंगे और फिर हफ्ता दस दिन बाद जो है इसे जो है जिस लाइट में रहना पसंद करेगा उस लाइट में रखेंगे। जैसे कि ये फुल सनलाइट पसंद करता है तो इसे फुल सनलाइट में रखेंगे। जो प्लांट ब्राइट लाइट में सिर्फ रहना पसंद करता है उसे सिर्फ जो है ब्राइट ब्राइट लाइट में रखेंगे। तो इस तरीके से आप जो है एक से दो इंच बड़े पॉट में शिफ्ट करके अपने प्लांट को की रिपोर्टिंग कर सकते हैं। और जो दूसरा तरीका ये है कि आप जो है सेम पॉट में लगाएं। जैसे कि अभी जो है ये बहुत छोटा पॉट है तो हम जो है सेम पॉट में नहीं लगाएंगे, हम इसे एक से दो इंच बड़े पॉट में लगाएंगे। जैसे कि अगर मान लीजिए छः इंच है तो सात या बहुत करेंगे तो आठ इंच का पॉट लेंगे और उसी पॉट में हम इसे लगाएंगे। लेकिन अगर मान लीजिए कि आप पहले से दस बारह इंच के गमले में कोई प्लांट लगाए हुए हैं और आप जो है को उससे बड़ा गमला नहीं यूज करना है, तो ऐसे में क्या करना है, जो प्लांट के रूट हैं उसको थोड़ा-थोड़ा जो है साइड से जो है ट्रिम कर देंगे। ट्रिम इतना करेंगे कि जो गमला है जिसमें आपका प्लांट लगा हुआ था उससे दो-दो इंच जो है जगह बन जाए। जगह बनने के बाद से फिर से आपको उसी तरह सॉइल, नया सॉइल जो है तैयार करना पड़ेगा और उस नए सॉइल से आ, सारे के सारे जो है जो गैप है उसे जो है फिल करना पड़ेगा। और फिल करने के बाद से जैसे कि उस पहले वाले मेथड में बताया कि प्लांट को थोड़ा सा उठाना पड़ेगा जिससे कि रूट सीधी रहें। उसके बाद से नए सॉइल से फिल कर देंगे। फिल करने के बाद इसमें अच्छे से वाटरिंग करेंगे। वाटरिंग करने के बाद से इसे सेड या फिर सेमी सेड एरिया में रख देंगे और फिर जाके एक हफ्ते बाद जो है इसको जो लाइट पसंद है उस लाइट में रख देंगे। तो फ्रेंड्स ये मेथड रहा प्लांट की रिपॉटिंग का, यानी जब आपका प्लांट जो है रूट बाउंड हो जाए उसके बाद से जो है आपको रिपॉटिंग करने की ज़रूरत पड़ेगी। फ्रेंड्स अभी आप देख रहे होंगे कि मैंने बहुत सारे प्लांट जो है रेलिंग पॉट में लगाया हुआ है। असल में जो विंटर का जो प्लांट था वो ख़त्म हो गया था तो बहुत सारे रेलिंग पॉट जो है खाली हो गए थे। तो अब हम उस पॉट को यूज किए, हमने नर्सरी से ले आया प्लांट और कुछ समय बाद जब रिपोर्टिंग किए तो किसी और पॉट में ना यूज करके सोचे कि जब जब तक ये खाली है तब तक हम इसे जो है इसी पॉट में रहने देते हैं। रूट बाउंड होने पर फिर जाके एक से दो इंच बड़े पॉट में हम बाद में शिफ्ट कर देंगे। जैसे कि अब विंटर आ रहा है तो अब ज़्यादा से ज़्यादा एक महीने से ज़्यादा हम इसमें नहीं रखेंगे। एक महीने से पंद्रह बीस दिनों में हम इसे शिफ्ट कर देंगे ताकि इसमें जो है विंटर के जो है प्लांट जो है लगाया जा सके।
और अभी तो इसमें आ, मतलब कुछ दिनों में स्टार्ट होगी विंटर के प्लांट की सीडलिंग और फिर जाके जो है ये पॉट जो है किसी दूसरे से इससे बड़े पॉट में हम शिफ्ट करेंगे। तो फ्रेंड्स ओवरऑल ये रहा प्लांट के रूट बाउंड होने का सिम्टम और Repotting Tips. आशा करते हैं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको कुछ न कुछ ज़रूर काम आएगी। और इन्फॉर्मेशन मेरी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स फिर चलते हैं, फिर मिलेंगे किसी और दिन किसी नए प्लांट के साथ, कोई नई जानकारी आपके साथ साझा करेंगे। तब तक के लिए bye bye, take care and happy gardening.